नमस्कार, capital TV देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ पूजा। ब्रेकिंग नाउ में बड़ी खबर आपको बता रहे हैं। दिल्ली शराब घोटाले मामले में आज का दिन केजरीवाल के लिए काफी ज्यादा अहम है, क्योंकि आज का दिन फैसले का दिन है। कुछ ही घंटों के बाद हाईकोर्ट आज अपना फैसला सुनाएगा कि केजरीवाल की गिरफ्तारी सही है या गलत। हाईकोर्ट के फैसले पर आपको ताजा अपडेट बताएंगे, पर उससे पहले आपको आज की सबसे बड़ी खबर एक और देते हैं कि के कविता को दिल्ली के Rouse Avenue court से बहुत बड़ा झटका लगा है। 23 अप्रैल तक के कविता की न्यायिक हिरासत को बढ़ा दिया गया है। तस्वीरें आपको दिखा रहे हैं। और सबसे दिलचस्प बात यह है कि जब उनकी पेशी हो रही थी, वो कोर्ट के अंदर जब जा रही थी, तो उन्होंने मीडिया को कहा कि मेरी गिरफ्तारी एक राजनीतिक मुद्दा है, जानबूझकर मुझे परेशान किया जा रहा है। एक और बड़ी अपडेट ये भी सामने आई है कि के कविता से सीबीआई ने पूछताछ की है, 100 करोड़ के लेन देन के बारे में उनसे सवाल जवाब किया गया है। तो के कविता को बड़ा झटका लगा है। Arvind Kejriwal के लिए भी आज का दिन अहम है। तमाम अपडेट आपको बताएंगे। मेरे साथ जुड़े हैं capital TV के editor in chief doctor Manish Kumar. K Kavitha को राहत नहीं मिली, क्या वो वजह है जिससे कोर्ट से उनको राहत नहीं मिली?
देखिए, आज तीन केसेस ये शराब घोटाले के मसले में उस पे रिजल्ट आना है। एक तो केजरीवाल, जिसने अपने समन्स और गिरफ्तारी के खिलाफ हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया था, उसका फैसला आना है। आज तय हो जाएगा कि यह आम आदमी पार्टी ये जो दावा कर रही है कि ये इलीगल अरेस्ट किया गया, ये समन इलीगल है, वो जो नौ नौ समन लगातार केजरीवाल को मिले और ये जो चिट्ठी लिखता था कि ये समन ही इलीगल है, उसके ऊपर आज एक फैसला आएगा। दूसरा फैसला Rouse Avenue court से आने वाला है, उसमें ये तय होगा कि केजरीवाल की बेचैनी बढ़ रही है, उसके हाथ से कंट्रोल छूटता चला जा रहा है, लोग इकट्ठा नहीं हो रहे और पार्टी में टूट फूट मची हुई है। तो ये कह रहे हैं कि हमारे वकीलों को जो कानून है जेल का, जिसके तहत सप्ताह में दो बार आप आधे आधे घंटे के लिए मिल सकते हैं, ये कह रहे हैं कि सप्ताह में पांच दिन का टाइम दिया जाए। क्यों भाई, हर चीज में तुमको स्पेशल ट्रीटमेंट चाहिए? ऐसे तो कहते हो कि हम आम आदमी हैं, हमें कोई फैसिलिटी नहीं चाहिए। इसको बाहर रहता है तो इसको शीशमहल जैसा फैसिलिटी चाहिए, इसको फैसिलिटी ये भी चाहिए कि मैं चीफ मिनिस्टर रहूंगा लेकिन मैं किसी मंत्रालय का इंचार्ज नहीं रहूंगा। अब जेल जब जाते हो तो वहां भी तुमको जो है फैसिलिटी चाहिए कि नियम कानून बदल दो केजरीवाल के लिए। तो इसके ऊपर भी फैसला आएगा कि भाई क्या होगा।
एक और फैसला आना था जिससे केजरीवाल के बेल के ऊपर जिसका सीधा-सीधा असर दिखेगा कि केजरीवाल की जब चौदह दिन की हिरासत खत्म होगी तो फिर क्या उनको बाहर छोड़ दिया जाएगा या फिर हिरासत में डाला जाएगा, ये लंबी प्रक्रिया चलने वाली है या नहीं है। उसी लिए आज के कविता के केस में आज फैसला आना था, तो इनको तेईस अप्रैल तक के लिए भेज दिया, मतलब चौदह दिनों के रिमांड पे इनको तिहाड़ जेल जो है भेज दिया गया। अब तिहाड़ जेल भेजा गया है तो इसका मतलब क्या है? इसका मतलब यह है कि प्राइमा फेसी कोर्ट की नजरों में लग रहा है कि इनके खिलाफ जो सबूत है वो तगड़े सबूत हैं और इनके, इनका बाहर जाना ये इन्वेस्टिगेशन को भी हैम्पर करेगा और इनसे आगे भी पूछताछ होगी। तो बाकायदा ये जो ईडी की तरफ से दलील दी जा रही है कि सौ करोड़ रुपए जो केजरीवाल को दिए गए साउथ लॉबी के द्वारा, यही इकट्ठा करवा रही थी अपने लोगों के जरिए।
जी, और इसको लेकर अपडेट भी ये है कि सीबीआई ने खुद के कविता से पूछताछ की है, सौ करोड़ के लेन देन के बारे में उनसे कई सवाल किए गए हैं।
के कविता का रोल आप समझिए कि इसने केजरीवाल को सौ करोड़ पहुंचाए भी और जो शराब घोटाले से जो काली कमाई हो रही थी उसका एक बड़ा चंक के कविता इंडो स्पिरिट के जरिए अपने पास, मतलब ये, ये केस ऐसा है कि केजरीवाल भी है इसमें, संजय सिंह भी है इसमें, इसमें मनीष सिसोदिया भी है, के कविता भी है, ये राजनीतिक लोग इसमें शामिल हैं, लेकिन they were working with their associates. जैसे केजरीवाल काम कर रहा था विजय नायर के जरिए, केजरीवाल काम कर रहा था अपने पीए के जरिए, उसी तरीके से के कविता अपने सीए के जरिए और अभिषेक बोइनपल्ली के जरिए वो काम कर रही थी, डायरेक्टली नहीं थी, लेकिन पूरा इसको कहते हैं कठपुतली, पर्दे के पीछे से सारी चीजें जो है ये मैनेज कर रही थी।
पर्दे के पीछे से खेल चल रहा है।
और इसीलिए ईडी के इन दलीलों की वजह से ही आप देखिए इनको कोई राहत नहीं मिल रही है। अब विक्टिम कार्ड तो खेलेंगे, तो इन्होंने चिट्ठी लिख दी, आपने देखा होगा वो चिट्ठी फर्रा, और उसमें सिर्फ राजनीतिक बातें कि देखिए ये गिरफ्तारी जो है हमको तंग किया जा रहा है, जो ईडी का जो इन्वेस्टिगेशन ये एंडलेस इन्वेस्टिगेशन है, कोई छापेमारी में कोई पैसा मिला नहीं। भाई पैसा मिला नहीं, आजकल तो क्रिप्टो करेंसी में आप पैसे ले लो, किसी को कभी ईडी सीबीआई क्या कोई भी पता नहीं कर पाएगा।
कह रही हैं कि विपक्षी पार्टियों को निशाना बनाया जा रहा
भाई अब यही आप कहेंगे विपक्षी पार्टियों में तो बहुत सारे लोग हैं, भाई ममता बनर्जी को जेल में डाल दिया क्या, भाई बीजेडी के पटनायक साहब को जेल में डाला गया क्या?
राहुल गांधी को जेल में डाल दिया गया। क्या ये जबरदस्ती थोड़ी है? आपके ऊपर आरोप लग रहा है, आप बताएं कि आप कैसे काल पाक साफ है। भाई आपका जो सीए है वही आपके खिलाफ बयान दे रहा है, तो इसमें ईडी क्या करेगी, बीजेपी क्या करेगी? आपको जेल भेजा जा रहा है, वो तो कोर्ट के आदेश, कोर्ट अगर कोर्ट इस बात के लिए जरा सी भी कन्विंस्ड होती कि ये पॉलिटिकल जो है वो बदला की कार्रवाई हो रही है, ये जबरदस्ती अपोजिशन लीडर्स को जेल में डाला जा रहा है, तो Rouse Avenue court हो, हाई कोर्ट हो, सुप्रीम कोर्ट हो, सारे कोर्ट जो है वो गलत है सब।
हालांकि फिलहाल ये दिख रहा है कि कोर्ट कन्विंस्ड है, ईडी जो ईडी जो दलील दे रही है उससे कोर्ट सहमति जता रहा है, तभी बार बार न्यायिक हिरासत बढ़ाई जा रही है। लेकिन मेरा एक सवाल ये है कि केजरीवाल अभी कुछ दिनों तक और जेल में है, उनकी कस्टडी पंद्रह तारीख को ही सुनवाई होगी नेक्स्ट, लेकिन क्या इस बीच के कविता और अरविंद केजरीवाल को आमने सामने बिठाकर उनसे पूछताछ किया जाएगा?
देखिए, ये तो अभी सीबीआई पूछताछ कर रही है, ये तो इन्वेस्टिगेशन वाले जैसे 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 देखिए कल दो लोगों को बुलाया गया तो फिर केजरीवाल से बातचीत हो सकती है, मनीष सिसोदिया से बातचीत हो सकती है, हो भी सकता है कि संजय सिंह को फिर से बुलाया जाए, क्योंकि ये जो बेल के दौरान जो कंसीड किया ईडी ने कि भाई अभी हमें इसकी जरूरत नहीं है, लेकिन बाद में हम इसको बुला सकते हैं। अब देखिए कि ये जो विक्टिम कार्ड खेलने की बात है, आप तो सुप्रीम कोर्ट भी गई, सुप्रीम कोर्ट में आपने अर्जी लगाई, ये कहा कि भाई ईडी ने बाकायदा ये कहा था कि कोई कोअर्सिव एक्शन नहीं करेंगे, आपको रिलीफ मिला? क्या सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि भाई ये जो आपको बुलाया गया है, आपको गिरफ्तार किया गया है, ईडी ने जो आपको पकड़ा है वो इलीगल है? बिल्कुल आपको राहत नहीं मिली। आप यहां भी जो बेल जो आप तथ्य दे रही हैं वो आपने क्या दिया है? जो चिट्ठी आई है, चिट्ठी में आप कह रही है कि मेरे बच्चा है, एक माइनर है, उसका एग्जाम है और उस वजह से ये मेरे लिए डू और डाई का ईयर है कि बच्चे को मां की अभी जरूरत है। भाई ये जब शराब एक के ऊपर एक जो फ्री दी जा रही थी आपके ही लोगों के द्वारा, ये अरविंद केजरीवाल जो बच्चों को यहाँ पे शराब की लत लगवा रहा था, तब आपको ध्यान नहीं गया कितने परिवार टूटे, कितना जगह जो है आप शराब यहाँ पे बांट रहे थे फ्री में, एक के एक बोतल के साथ दूसरी बोतल आप फ्री कर रहे थे, तो वो उन बच्चों का क्या हुआ? उन बच्चों के बारे में कौन सोचेगा? वो परिवार जो टूटे उसके बारे में भाई आप देखिए इन लोगों ने क्या किया दिल्ली में। किसी भी देश, देश में कभी ऐसा नहीं हुआ कि जिस तरह से आप कोल्ड ड्रिंक्स पीते हैं, जिस तरह से वो आ, फ्रूट जूस का सैसे आता है, उस हिसाब से पैक करके आपने शराब बेची है दिल्ली के अंदर।
चुल्लू भर पानी में डूब जाना चाहिए, उसके बाद आप कहते हो कि भाई हम भगत सिंह हैं, हम बाबा भीमराव अंबेडकर के जैसे जैसे हैं। आपने तो पूरे के पूरे समाज को जो है चौपट करने का एक पूरा फॉर्मूला तैयार किया था और ये तैयार किया था कि किस तरीके से इससे पैसे कमाए जाए। अब बारी है आपको जवाब देने की, तो आप सवालों का जवाब नहीं दे रहे हैं, आप पॉलिटिकल भाषण कर रहे हैं कि 95% अपोजिशन के ऊपर ये किया गया है, ये बाकायदा पॉलिटिकल वेंडेटा के तहत जो है पकड़ा जा रहा है। हमारी जब सरकार थी तब हमें गिरफ्तार नहीं किया गया, अब हमारी सरकार वहाँ चली गई है, मेरे पिताजी अब मुख्यमंत्री नहीं रहे तो हमको गिरफ्तार किया गया। तो ये सारी चीज़ें जो है, वुमेन कार्ड भी आप खेल रहे हैं कि मैं महिला हूँ, तो ये सारी चीज़ें वो चलने वाली नहीं है।
वुमेन कार्ड भी खेल रही हैं, खैर कुल मिला के राहत नहीं मिली है। एक आखिरी सवाल मेरा आपसे है, बस कुछ ही घंटों के बाद केजरीवाल को लेकर भी फैसला आएगा, क्या उम्मीद लगाई जाए, क्या होगा?
देखिए, होगा वही जो K Kavitha के साथ हुआ है। इस केस में केजरीवाल को राहत मिलना बड़ा ही मुश्किल है।
जी, बहुत बहुत धन्यवाद अपडेट के लिए। तो बस कुछ ही घंटों के बाद अरविंद केजरीवाल को लेकर हाईकोर्ट अपना फैसला सुनाएगा कि केजरीवाल की गिरफ्तारी सही है या गलत, उस पर आपको अपडेट देंगे। फिलहाल अभी की बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि कविता को दिल्ली की Rouse Avenue court से बहुत बड़ा झटका लगा है। उनकी न्यायिक हिरासत को 23 अप्रैल तक के लिए बढ़ा दी गई है। इस बड़ी खबर में मेरे साथ फिलहाल इतना ही। कैमरा पर्सन रवि के साथ मैं पूजा, capital TV.